हेलो बच्चों, मैं आपकी हिंदी अध्यापिका Dolly Verma. बच्चों, आज हम हिंदी पल्लव में लेसन ट्वेंटी वन, जो कि एक कविता है, आज हम उसके शब्दार्थ और प्रश्नोत्तर करेंगे। बच्चों, लेसन ट्वेंटी वन चंदा मामा का एक्सप्लेनेशन मैं पहले ही कर चुकी हूँ, लेकिन आज एक बार फिर से पहले हम इस कविता चंदा मामा को फिर से एक बार समझेंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। और बच्चों, यह कॉपी वर्क है। आपको अपनी हिंदी पल्लव की कॉपी में शब्दार्थ और उसके बाद प्रश्न उत्तर लिखने हैं। तो शब्दार्थ और प्रश्न उत्तर शुरू करने से पहले हम चंदा मामा कविता को एक बार फिर से समझ लेते हैं। तो चलिए बच्चों, अब हम स्टार्ट करते हैं। चंदा मामा ठहरो थोड़ा, कहाँ चले तुम जाते हो? खेल रहे क्या आँख मिचौनी, बादल में छिप जाते हो। बच्चों, जैसा कि आप स्क्रीन पर चार पंक्तियाँ देख सकते हैं, यहाँ एक बच्ची इस कविता में चंदा मामा से कह रही है कि चंदा मामा थोड़ा सा रुक जाइए, आप कहाँ चले जाते हैं? खेल रहे क्या आँख मिचौनी? आँख मिचौनी मीन्स बच्चों क्या होता है? कभी छिप जाना और कभी दिख जाना। तो यहाँ पर यह बच्ची चंदा मामा से बार बार यह बोल रही है कि चंदा मामा आप थोड़ा रुक जाइए, ठहर जाइए, आप बार बार कहाँ चले जाते हैं? कभी तो आप छिप जाते हैं और कभी दिख जाते हैं। क्या आप मेरे साथ आँख मिचौनी का खेल खेल रहे हैं? और आप जब छिप जाते हैं तो आप कहाँ चले जाते हैं? आप क्या बादल में छिप जाते हैं? खेल रहे क्या आँख मिचौनी बादल में छिप जाते हो? तो यहाँ पर ये चारों पंक्तियाँ कितना अच्छा वर्णन है जब एक बच्ची चंदा मामा से पूछ रही है कि आप कहाँ चले जाते हैं, आप कौन सा खेल खेल रहे हैं, क्या आप बादल में छिप जाते हैं? बच्चों, इसके बाद है, मुझे बुला लो मैं देखूँगी, कितने हो छिपने में तेज, नहीं पकड़ पाओगे मुझको, मैं दौड़ूँगी तुमसे तेज। अब यहाँ पर यह बच्ची चंदा मामा से कहती है कि चंदा मामा आप जो बार बार चले जाते हो ना, आप मुझे बुला लो, फिर अब मैं देखूँगी कि आप छिपने में कितने तेज हो।
बच्ची का कहने का मतलब है कि हम दोनों ये खेल खेलेंगे और फिर आप, जब आप और मैं हम दोनों ये खेल खेलेंगे तो फिर ये देखेंगे कि कौन छिपने में कितना तेज है। आप मुझे नहीं पकड़ पाओगे क्योंकि मैं आपसे बहुत तेज दौड़ूँगी। तो बच्चों, यहाँ कितना सुंदर वर्णन किया गया है जब एक बच्ची चंदा मामा से बार बार आग्रह करती है कि आप कहाँ चले जाते हैं, आप मुझे दिखाई नहीं देते, क्या आप बादल में छुप जाते हैं और आप एक बार मुझे बुला लो, फिर हम दोनों जब खेलेंगे तो फिर मैं आपसे जीत जाऊँगी, आप मुझे नहीं पकड़ पाओगे क्योंकि मैं आपसे बहुत तेज दौड़ूँगी। बच्चों, इस कविता के बाद मैंने आपसे पहले भी कहा था कि हम इसके शब्दार्थ और क्वेश्चन आंसर हिंदी पल्लव की कॉपी में लिखेंगे। तो यहाँ इस लेसन में केवल एक ही शब्दार्थ है, आंख मिचौनी। आंख मिचौनी का मतलब होता है कभी दिखना कभी छिप जाना। आंख मिचौनी, कभी दिखना कभी छिप जाना। तो यहाँ हम हिंदी पल्लव की कॉपी में लेसन 21 लिखकर हम ये शब्दार्थ लिखेंगे। बच्चों, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, अब शब्दार्थ के बाद है प्रश्न उत्तर। पहला प्रश्न है, चंदा मामा कहाँ छिप जाते हैं? आप सबको पता है ना चंदा मामा कहाँ छिप जाते हैं? चंदा मामा बादल में छिप जाते हैं। विराम चिन्ह। यहाँ जब हमारा सेंटेंस फिनिश हो जाता है, सेंटेंस हमारा जब खत्म हो जाता है वाक्य, तब हमें यहाँ पर विराम चिन्ह भी लगाना है। बच्चों, अब इसके बाद दूसरा प्रश्न है, कविता में किसको ठहर जाने को कहा गया है? कविता में किसको ठहर जाने को कहा गया है? चंद, चंदा मामा से क्या कहती है बच्ची? चंदा मामा ठहरो थोड़ा। तो कविता में चंदा मामा को ठहर जाने को कहा गया है। हम ये आंसर पूरा लिखेंगे। कविता में चंदा मामा को ठहर जाने को कहा गया है। तो ये दोनों प्रश्नों के उत्तर आपको अपनी हिंदी पल्लव की कॉपी में लिखने हैं। अब प्रश्न एक और प्रश्न दो के बाद अब हम लिखेंगे प्रश्न तीन। प्रश्न तीन बच्चों क्या है बताओ? चंदा मामा कौन सा खेल खेल रहे हैं? चंदा मामा आंख मिचौनी का खेल खेल रहे हैं। चंदा मामा कौन सा खेल खेल रहे हैं बच्चों? आंख मिचौनी का, जिसमें कभी दिख जाना और कभी छिप जाना। तो हम क्या आंसर लिखेंगे यहाँ पर? चंदा मामा आंख मिचौनी का खेल खेल रहे हैं। इसके बाद बच्चों प्रश्न चार है, बच्ची को कौन नहीं पकड़ पाएगा? बच्ची को कौन नहीं पकड़ पाएगा बच्चों? बच्ची को चंदा मामा नहीं पकड़ पाएंगे। बच्ची को चंदा मामा नहीं पकड़ पाएंगे।
मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये चारों प्रश्न उत्तर बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे। सभी बच्चे अपनी हिंदी पल्लव की कॉपी में सबसे पहले चंदा मामा लेसन के शब्दार्थ, जिसमें कि एक ही शब्दार्थ है आँख मिचौनी, वह लिखेंगे और उसके बाद ये चारों प्रश्न उत्तर आपको अपनी हिंदी पल्लव की कॉपी में लिखने हैं। बच्चों, एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। चंदा मामा कौन सा खेल खेल रहे हैं? चंदा मामा आँख मिचौनी का खेल खेल रहे हैं। बच्ची को कौन नहीं पकड़ पाएगा? बच्ची को चंदा मामा नहीं पकड़ पाएँगे। चंदा मामा कहाँ छिप जाते हैं? चंदा मामा बादलों में छिप जाते हैं। चंदा मामा कौन सा खेल खेल रहे हैं? चंदा मामा आँख मिचौनी का खेल खेल रहे हैं। और आँख मिचौनी मीन्स क्या होता है बच्चों? कभी छिप जाना और कभी दिख जाना। तो चलिए अब मैं फिर से आपको बताती हूँ आपका होमवर्क क्या है। आपको ये वर्ड मीनिंग्स और क्वेश्चन आंसर्स अपनी हिंदी पल्लव की कॉपी में लिखने हैं। लेकिन सभी बच्चे लिखते समय एक बात का ध्यान ज़रूर रखेंगे। आप सभी बच्चों को बहुत साफ साफ राइटिंग में ये काम करना है। बहुत सुंदर सुंदर शब्द लिखने हैं, मात्राओं का बहुत विशेष ध्यान रखना है। मात्राएँ बिल्कुल सही लगाएँगे और लिखने के बाद इस सभी कार्य को आप याद भी करेंगे। सभी बच्चे लेसन 21 चंदा मामा के शब्दार्थ क्वेश्चन आंसर्स लर्न करेंगे और अपनी कॉपी में लिखेंगे। मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी बच्चों को बहुत अच्छे से यह लेसन समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।